शिव पुराण में बताया जाता है कि सृष्टि के आरंभ के समय भगवान शिव ब्रह्मनाद से प्रकट हुए थे। उनके साथ ही तीन गुण रज, तम और सत गुण भी प्रकट हुए। ये तीनों ही भगवान शिव के शूल बने, जिससे त्रिशूल बना। त्रिशूल शिव जी का प्रमुख अस्त्र है। ये तीन गुण रज, तम और सत का प्रतीक है। प्रारंभ से ही त्रिशूल भगवान शिव के साथ है। विष्णु पुराण के अनुसार विश्वकर्मा ने सूर्य के अंश से त्रिशूल का निर्माण किया था, जिसे उन्होंने भगवान शिव को दे दिया था। रज, तम और सतगुण में संतुलन के बिना सृष्टि का संचालन नहीं हो सकता था। सृष्टि में संतुलन स्थापना के लिए भगवान शिव ने अपने हाथों में त्रिशूल धारण किया। इन तीनों गुणों में संतुलन के लिए महादेव ध्यान में मग्न रहते हैं। इन तीन गुणों का समावेश त्रिशूल में है। यह इस बात को भी दर्शाता है कि भगवान शिव इन तीनों ही गुणों से ऊपर हैं, क्योंकि उन्होंने इन पर विजय प्राप्त कर रखी है। त्रिशूल को तीन काल से भी जोड़कर देखा जाता है। ये भूतकाल, भविष्यकाल और वर्तमान काल का भी प्रतीक है। इस वजह से ही तो भगवान शिव त्रिकालदर्शी हैं। उनको भूत, भविष्य और वर्तमान की सभी चीजों के बारे में ज्ञात है। कुछ लोग यह भी मानते हैं कि भगवान शिव का त्रिशूल तीनों देव ब्रह्मा, विष्णु और महेश का भी प्रतीक है। भगवान शिव ने अपने त्रिशूल से कई राक्षसों का वध किया था और सृष्टि में शांति स्थापित की थी। घर में त्रिशूल रखने से घर की नकारात्मक शक्तियां दूर होती है। अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई तो कृपया लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें। आस्था दर्पण को आपके समर्थन की ज़रूरत है।